मैं इसलिए इतना चल रहा हूं कि जो मांसून होता है हवाएं देखती नहीं हवाएं देखती नहीं इसको महसूस करना पड़ेगा ये मैंड में पिक्चर बटाना पड़ेगा कि हां एसा हो रहा है और एसा हो रहा था क्यूं हो रहा है मैं आपको प्रूब भी तो बता रहा हूं क्यूं हो रहा है तो आपको थोड़ा सा imaging करना पढ़ेगा और जिसके बाद में महसूस करना कि मानसून जलबायूमें अंतर होता बहाँ से देखेंगे थिक केले हम देखना है अभी बारिस करवाते हैं हमारे भारत में और मंति प्रदेत में बारिस कारवा दिते हैं फिर देखते हैं जो भी ठीक है तो अभी मैंने बताया कि जो यहां पर निम्नवाईद आपका छेत्र है इसको भरने के लिए हवाया चलती है अब देखते हैं तो 21 जून को 21 जून को हमारी करगरेका पर सूरी लं बन रहिए ये 15 दिसम्बर की 15 दिसम्बर तो अभी देखो हमारे के सरदी घढ़ाएं कि ठीक टो 15 दिसम्बर तो आप 2.000 बीपास में आने वाले हैं 20 दिसम्बर पास में आने कि 7 दिन बाहना है सूरी चमकने वाला है साथ दिन बाग तो मकर रेका पे चमकेगा तो सूरी की किरने लंबत का चमकेगी सूरी की किरने लंबत का चमकेगी इस मकर रेका पर मकर रेका पे चमकने कारती है ITC-J जो भी मकर रेका पे आ जाएगा तो इदर क्या होता है सर्दी का टाइम हो जाता है क्यों हो जाता है कि मकर रेका पर सूर की गिर्णे लंबवा चमक रही है तो ITC-J भी मकर रेका पर अभी सरण करेगा सूरी के साथ में और वहां पर फिर निमन वायुदाब बनेगा अभी जो वर्तमान में अभी जो वर्तमान में हमारे इंडिया में सर्दी का टाइम चल रहा है सर्दी का दिसंबर का महिना चल रहा है सर्दी का टाइम चल रहा है और वाई दिसंबर क्या होता है सूरी मकर रेका पर चमकता है तो सूरी अभी सरण किस की और हुआ मकर रेका की हो ठीक है तो अभी मकर रेका पे क्या होगा मकर रेका पे निम्न वायुदाब का छेत्र होगा निम्न वायुदाब का छेत्र का होगा मकर रेका ठीक है तो इस मकर रेका पे निम्न वायुदाब का छेत्र का होगा मकर रेका ठीक है तो इस मकर रेका पे निम्न वाय भारत में अभी दिसंबर के टाइम ठंड का टाइम होता है अच्छे का सी ठंड पढने लगती है दिसंबर जन्वारी के महिने माइने माइने अच्छी ठंड पढने का अरति यह है इस चेत्र को इस आईटीसी जेट चेत्र को भरने के लिए इस तलखंड से और सागरी चेत्र से सब और से हवाई चेत्र को भरने के लिए चल पढ़ती है तो यहां सुर्य एकटने लंबत नहीं चमक रही है इसके कारण हमागर्मी का मैसूस नहीं होता है यानि कि कैसा मैसूस होता है ठंड कटाई है यानि कि सर्दी मैसूस होती है क्यों होती है सुरी की किड़ने लंबत नहीं जमाखनी है टेंपरेचर जादा नहीं है इसलिए तो सर्दी का मैसूस हो रहा और हवायं चलती है तो हमाँ में उतनी नमी नहीं नहीं रोप से घ्र हिना की सबसर सेन्टिमेलर के भीच में वस्टन बारिस हो जा तो इतनी नहीं नहीं होती लेकिंन जब हवायं चलती है उस च्छेत्र को भरने के लिए तो हवाएंrator हुँ यो हुई लिए तो इसे प्राइड यह क्योंकि हमारे सफसे और उन में वहां वेति हैं प्रकास से काइह पर नहीं उटमाद रहा है नहीं तो भी हमारे अच्छे है जो करकरेका पर लाएं का रहेगा तो तो फारन होगा थंडी होएं ठीक आपको मैं बता दू कि जो दुरूँ से चलने वाली हवाएं क्या होते हैं थंडी और भूमद्द और से जर्म हवाएं चलती हो हो टी हैं गर्मी भूमद रेखा से चलने वाली हवाएं वो घर में हवाए होती है और द्रूहों से बूमद रेखा की और चलने वाली हवाओं में क्या होती है नमी यानि यू ठटी होती है तो यहां पर निम्नबाइद आपके जत्रे हवाएं चलेगी पढ़ने के लिए इन में होगी ना भी तो भारत से गुजरती है तो यहां क्या होती है सर्दी का टाइम हो जाता है और सुरी की गड़ने लंबत नहीं चमकती है तो भी सर्दी यहां पढ़ने लगती है अब जब स सुरिय लंबत चमका तो सुरु लंबद चमक नहीं करती है सुरी किडऴने लंबत डिर्ट ठीची न पढ़के सीधी किड़ने करग़हा पर पढ़य है तो करिक़हा पर पढ़ भारा दापका छेतर क्या होगा गया निम्न होगा थीक है अब जो पावने हैं व्यापारीक तो अब यहाँ की इस इतनी अच्छा सी बारिश नहीं पांच से दस वर्साट पांस से दस सेंटेमिटर वर्शा की Zent треб tri कि करक रेका पे सूरी लंबद चमक रहा है करक रेका पे सूरी लंबद चमक रहा है ठीक है तो यह हुगई करक रेका यह हुगई गुमद रेका और यह हुगई मखर रेका तो आप इधर से हवाएं चलेंगी इधर से हवाएं चलेंगी इधर से हमाय चलेगी ठीक है तो मैं आपको बता दू इधर से हमाय चलेगी ठीक है क्यों इधर से ही क्यों चल रही है इधर से ही क्यों चल रही है क्योंकि क्योंकि जो करकरेका है वहां पे करकरेका है वहां पे निम्न बायुद आपका छेतर है उसको भरने के लिए अवाएं काज लेंगी मकर रेका से यालिकि इधर से इधर से चलती जाएगी ठीक है तो ये काई मोचेगी भूमत रेका तो फेरल का नियम ये कहता है फेरल का नियम ये कहता है ये हमारी प्रत्री है और ये हमारी 0 डिग्री है और ये हमारी साड़ते विल्स डिग्री है और ये भी हमारी किन्ती है साड़ते विल्स डिग्री तो ये हमारी गिरो डिग्री है ये साड़ते विल्स डिग्री कर गरेका ये साड़ते विल्स डिग्री मकर गरेका तो फेरल का नियम ये कहता है कि भूमद्य रेका पे हवाएं अपने दाई और बाई और मुर जाती है तो देखते हैं तो उत्री धुरू से आने वाली हवाएं अपनी दाई और मुरती है और दक्षणी धुरू से आने वाली हवाएं अपने बाई और मुरती है अपने बाई और मुड़ती है तो दक्षणी धुरू से किदर मुड़ेगी लेफ्ट में दक्षणी धुरू से चलने वाली हवाएं भूमध रेका पे जब पहुँचेगी तो वो अपने किदर मुड़ेगी लेफ्ट में और उत्री दुरू से चलने वाली हवाएं मकर भूमत रेका पर जैसे ही पहुचेगी वह अपने किदर मुड़ेगी राइट में दाएं तो जब यह हवाएं जब यह हवाएं इस परिकार से चल रही है ठीके जब यह हवाएं इस परिकार से चल रही है तो यह अपने किदर मुणेगी इदर मुणेगी ठीके यह अपने काम मुणेगी दान और यह भी अपने काम मुणेगी बान तो यह वाली हवाएं तो अपने रा प्राइट किदर होगा यह और इधर चल रही थी ठीक है तो इसका लेफ्ट किदर होगा यह तो यह इधर मुड़ेगी और यह इधर मुड़ेगी तो इस परिकार से जाएगी तो मैं आपको बता दू कि उत्री धुरू से चलने वाली हवाएं भूमद्रेका पे अपने दाईय और अपने बाईएं कब मुड़तीना है झाल जब भूमद्रेकां से तो आगजर देखते अभी आपने यह डिका कि उत्री धुरू में जब जब भूमद रेका को क्रोस करती है तो दहराएं केदर मुड़ती है दाएं यानि कि उत्री ध्रू में चलने वाली हवाएं अपने दाएं और मुड़ती है तो एक बार बता रहा हूं अपने दाएं और मुड़ती है तो अब देखते है अब देखते हैं तो यह हमारा गिलोग है तो आपको पता है यह भूमत रेका को क्रोज कर चुकी है यह भूमत रेका को क्रोज कर चुकी है तो आपको पता है कि जो भूमत रेका के उत्तर में जो है उत्री गुलार्द है भूमत रेका के नीचे जो है दक्षिर में जो दक्षिरी गुलार्द गलाता है तो जो ये वाली भूमद रेका हमारी ये वाली भूमद रेका के दक्षुड में ये भूमद रेका के दक्षुड में ये भूमद रेका के दक्षुड में ये भूमद रेका के दक्षुड में हवाएं अपने लेफ्ट में और भूमद रेका के उत्तर में हवाएं अपने दाय तो यह इदर चल रही है एक बार समझो फे उत्री गॉलार्द में हवाएं अपनी भाईों प्रम जा रही है तो इनका दाया की तर अधर अधर रही है मूड़ गोई हवाएं ठीक है इधर मूली तो यह हवाओं को हमने मौड दिया और यही हमारा इदर क्या है भारत है रिदर क्या है तो इस प्रकार आप हवाओं को मौड दिया इहां बना निम्न दाफ का सि Blumad Recha के और अभी सरण्ड करेगा मतल आ इटी सेट भी अलबी स्रण्ड करेगा और यह हवाये भी चलेङगी इस चेत्र को वरों इस चेत्र को भरने के लिए हवाएं भी चलेंगे जिसको बोलते है व्यापारिक पहूं ने जब जलवायू पढ़ाएंगे मानसुन पढ़ाएंगे तब देखेंगे अभी अम्द्रिदेश का पढ़ा है मोटा मोटा ज्यादा व्यव्यादा अलमगी वीडियो हो जाएगी तो सूरइ जो है अब मकारेगा की ओर अविश्रन करता करता देरे यह देरे मकारेगा की ओर अविश्रन करेगा आविश्रन करेगा तो यह सूरइकी लूश स convince गहिए तो Keith यह तो आप虫शाइए देखो जब यह हवाय शागर से होती सागर से होती हुई जल से वास्प घ्रण करके जल से नमी घ्रण करके बहुत ज्यादा मात्रा में नमी घ्रण करके मैं हवाओं को भी बताऊंगा कि ज़्यादा बारिस कब होती है कम बारिस कब होती है अधिक बारिस कब होगी और कम बारिस आपने देखा हुआ हमारे इंडिया में कभी तो नॉर्मल बारिस होती है कभी ज़्यादा बारिस होती है कभी बहुत कम वारिज होती है, उसका भी एक कारण है वो कारण हम बाद में देखेंगी खीक है? तो ये हवाएं, चल पड़ती है और जब सागरों से होती हूँ जब चलती है सागरों में होता है पानी उनी पानी को वास्प के रूप में सोक लेती है तो इल्मे हो जाती ये अधिक मात्रा में नमी तो जब हमने ये हवाओं का अपने इंडिया की रूख मोड दिया तो अब इंडिया में बारिस क्यों ना करवाई रेते हैं बहुत देर जब बरगान हो रहा है बारिस के लिए तो बारिस करवाई लेते हैं इंडिया में तो जब बारिस जब इंडिया में करवाएंगे तो यह जो यहां निम्नवदार्ट को बाई छेत्र बन रहता तो आपको पता है जब यह यह जो भूमद रेका थी और हवाओं का रुख हमने मोड दिया था हवाओं करवः हमने मोड दिया था ठीक है यह मोड दिया आपको यह जशे यह जो चय ऐक्राइए यह हवाएं ज़ो चल रही हैे और यहां से यहां पढ़ता है हमारा नील गिरी पर बाद काडमं परबस चलानी ठीक है न यहां पड़ता है तो इस चैकरा के तो यह हवाएं तो सापा में बढ़ जाती है एक तो यह इधर हो जाती है और यह इधर चल पड़ती है ठीक है इधर चल पड़ती है यह हवाएं इधर चल पड़ती है और यह हवाएं इ चलती है उन हवाओं को नाम उधर से ही कहलाता है यानि कि जो जिदर से हवाओं चलती है तो मांसुन को नाम भी कुनी हवाओं के नाम पर रख दिया रहता है तो यह जो हवाय चल रही है, तो यह तो हमारा दक्चिन बोले, यह दीचे वाला हमारा दक्चिन है, और यह हमारा क्या है, पस्चिन है, तो दक्चिन पस्चिन से चलने वाली हवाय, कोई क्या कहता है, दक्चिन पस्चिन मांचून, दक्चिन पस्चिन मांचून, और यहां ब बंगल की खाड़ी की ओर जाएगी और यह अरबसागर से जो भारत का पस्षी में जो तठ है जिसको साधरी नाम से जाने लगता है तो यह जो पूर भी गॉंट में किसका एंडिया और यह पूर्बीहाट बिल्कुल को इंटिणू में अपनी रंकला बनारा है लेकिन यह कटा-चटा है। और यह जो है यह वह हमारी गारोखासी जैन्सिय पाडिया में किया है हमारा प्रायदिय वारत का पठार का चेतर है कि भुमत्रेका से जाने में इसको टाइम लगेगा ठीक है इसको भी टाइम में लेकिनर बुमत्रेका करता की पड़ता के तडिक को सबसे के धर पहले वर्षा लगबगभग सब्ता के फैस्ट पूरे जून जो जून आता है जून तो जून के दोगों यहां पर 21 जून को लंबच चमकी तो यहां बन रहाता है क्या आयटी तो इसी को भरने के लिए हवाएंचर पड़ती है तो आवाओं के पास में सिर्फ यह पड़ता सबसे तो यह एक जून को एक जून को बारिस पर देता के रहे हैं तो जैसे ही यह नीलगीदी परवस से टकराएगा यह मानसून यह जो नमी युक्त हवाएं हैं मैं हवाओं को बता देता हूँ आपको हवाएं चल रही है नम्यूकत हवाएं चल रही है ठीक है और उनके सामने यदि कोई आउरोध पेदा हो जाए तो वो हवाएं उससे टक रहे हैं उपर उठती है उपर उठती है उपर जाकर और अपनी हवाएं उपर उठती है उपर उठने के बाद जब वायू मंडल का तापमान और उन हवाओं का तापमान वायू मंडल का टेंपरेचर और हवाओं का टेंपरेचर जब समान हो जाता है उसी टाइम पे बारिस हो जाती है उसी टाइम पे जिस प्रकार वायू मंदल का टेंपरेचर एक वाय तो उसी नमयूगत हवाओं हवाय अपनी जो बास्प था अपनी पानी के रूप में जो बास्प घ्रहन किया था वो नीचे बरसा देती है ठीक है तो ये जब निलगी परवस स्ट टकराएंगी यह वाय यह वाय तो यह वाय तो हवायों में टेंपरेचर और हवाओं का टेंपरेचर वह व्यूपल्गी रिवाहन हो जाएगा और जैसे समान हुआ तो अपनी वास्क रूप में पानी घ्रण किया था वह छोड़ देंदी ठीक नीन गरी परवर्वत पर इन की बारी होती है 300,000 लगवग लगवग 500-300 सथेंटीमिटरं लगवझ सेंटीमेटरं। सुसाइब आपको मैं बता दू थोड़ा सा कि 3 1.500 लगवohat यहां आफो आफे बात करे mo तो ये जो निलगीरी परवस सेड़ी जो केरल करनाटक तमिल नाडू में फेली तो उसमें निलगीरी परवसी टतरा करके हवाएं उपर उठती और बारिस होने का कारण ये है कि बारिस नमियुक्त हवाओं के आवरोद होना जरूरी है अगर आवरोद नहीं होगा तो बारिस नहीं होगी चाहे कितनी भी नमियुक्त हवाओं आवरोद तो होना अवरोद तो हो गई होगा अगर आवरोद होगा तो बारिस होगा तो यहां पर जो मांसून सबसे पहले एक जून को केरल में वर्सा करता है तो यह मांसून की पेली वर्सा होती है तो केरल में वर्ता जैसे नील की परसा हुई तो इसे को मों बहुंगे मांसून विसपोड सबसे पहले केरल में को सबसे पहले कि एस aka तो केरल से जब आiała को हुई तो और सादरी परवत के सारे पस्चिमी घंट के सारे आगे बढ़ता जाता है आगे बढ़ता जाता है और जो यह दर्रे हैं इससे मैं बता दूँ आपको जिदर जिदर बारिस होगी तो मैं आपको यहां बता है जिदर बारिस होगी उदर तो बारिस का चित्र बोल नेगी लेकि तो बादल आया हमारे इन में नमी है तो ये होके कहां उठे ऊपर उठे तो ये ऊपर उठेंगे तो ये अपनी क्या कर देंगे बारिस कर देंगे कि यह बारिश खर दी फशे खेत करदी लेकिन यह बारिश नहीं कि dov और प्रश्टि छायं प्रदेस क्लता है के रेंस एडराइजन के लाता है घिन करेंस एडरो रेंस। कहा हुए उपर उठ दने तो उतना उठ्ञे से उठी से करते हैं और जब नवी युग थवाए कि वो चल पड़ंक इस पस्शिविक आठ के पा हे हो तो फिर उस उनको नेलीरी परवत पर रोड़ा बेटा मिलेगी यहां बारिस करेंगी तो मैं आपको बता दू यह जो पस्षिमी घाट से हम पोच रहे हैं उत्तर में यहां दक्षिड से हम पोचते जा रहे हैं उत्तर में तो जैसे दक्षिड से उत्तर में पोचते हैं यहने कि परवतों की उचाई गड़ती जाती है तो परवतों की उचाई कम होती जाती है जैसे अना अना इंग उड़ी की उचा ये चबीस सो फिंचान पर मित अब्स प्रकार लिए नियर्गीर परव सणी पर टोड़ा वेटा की ये चबीस सो थे तीस मिटर भी सो फिर महावलेस पर कन्नाटक में चाउदास प्रवत की उंचाई कम होती जाएगी वो क्यूं होती इनमें बता रहा होगी जब आफ्रीकन क्लेट से हमारी इंडियन प्लेट टूटी जब आफ्रीकन प्लेट से हमारी इंडियन प्लेट टूटी तो जैसे जैसे टूटी तो हमारी इंडियन प्लेट उत्तर पूरु में अभिसरण करने लगी यह उत्तर है और यह पूरु है तो इधर अभिसरण करने लगी और इधर थी कौन सी यूरेशन प्लेट तो थी भारी यूरेशन प्लेट तो थी भारी और इंडियन प्लेट थी छोटी यानि कि हल्गी यूरेशन प्लेट थी भारी इंडियन प्लेट थी हल्गी तो जैसे जैसे इंडियन प्लेट अभी सरण कर रही है उत्तर पूरू में अभी सरण कर रही है और यूरीशन प्लेट अभी सरण कर रही है तक्छूण पस्चिं में तो जैसे इन दोनों में तक्राव हुआ तो इंडियन प्लेट ये यूरीशन प्लेट तो यह Indian plate है यह हलकी है यह Eurasian plate यह भारी है तो जैसे इनका टकरा हुआ तो Indian plate निचे दर्भई तो इधर के इस्सा क्या होगा है उचा होगा है यह उचा होगा तो उसी प्रकार जैसे जैसे Indian plate ॉस्थर पूर्वी की अभिश्रण कर रही है उदर Eurasian Plate है Eurasian Plate है वो भी अभी सरन कर रही है तो ये Indian Plate Indian Plate जब Eurasian Plate से टकराएगी तो जो Indian Plate है हलगी और Eurasian Plate है भारी आप खुद समझो कि जो भारी चीज होगी वो तो उपर उठ जाएगी और भारी चीजे वो उपर उठ जाएगी और जो हलकी चीजे उसके नीचे दब जाएगी ठीक है तो उसी प्रकार जो ये जो Indian Plate Eurasian Plate से टकराएगी तो जेसे Indian Plate नीचे भी इधर का हिस्सा होगा है उपर जो दक्षिर का हिस्सा क्या होगा है उपर तो उसी प्रकार से तो ये जो परवतों की जो हुचाई है जो परवतों की जो हुचाई है ये इधर से दक्षिर से और अगर चलते हैं उत्तर के और तो ये घटते जाते क्यूं कि ये छेतर दाबा नीचे और ये छेतर उटाएग उपर तो जब कोई भी चीज नीचे ये एसे ये एसे बढ़ रही है ये ऐसे बढ़ रही है ये यूरेशन पेल्ट ये इंड्यन पेल double टो येसे टख रही है और जैसे इंड्यनप्रेट नीचे गई थैंगाई तो इधर का कहिस्ता उपर ओंगा ठीके तो ये जो छेतर एंगर ओ जयादा ओर उत्तर में ऊचान के हमाले उत्ताओं यह इतना कुल यह एंडियन ब्लेट ही यह फॉल्ड ऑकर अवपर उठने लगी और इसके बीच में 30 सब्सक्राइब मन क्मेस कशफ की जो तो बहुत पूरा नहीं मले से ठीक है तो यह तो अभी नया है यह थो अभी नियू था इस की अहला है प्रण्डी भारत कि आ पिछतर तो आपके मन में यह क्यों canción अप्रागा अब दूर वह गोए होगा क्यों हिमाले में तो बहुत ज्यादा मुची चोटियां तो है लेकिन हिमाले का निर्माण अभी प्लेट विवर्तने की कारण हुआ प्लेट के टक्राओं के कारण हुआ तो यह से यह क्टेदी सागर वहा करता तो यह ऊपर उठा और यह फोल्ड वने लगा यह जैसे आप किसी बोल को लेना मुलाया रबड क्यों नची दोनों और से पिछकाना तो देखना ये नीचे का हिस्सा उपर का हिस्सा उपर उठने लगेगा तो उसी करेंट से हिमाले का निर्माण हुआ तो और इक udaran मैं देता हूं pakai जब कभी आप September से आठा गूते हो दोनों हाथोसे आठा गूता हो तो दोनौ आतों के पीच में जो ओपर उठा हुआ ओता फोल्ड के रूप में यू यू गून्दो गे तो दोनौ आतों के पीच में कुछ आता होगा और वहाथ का हँआ होगा उ तो जो बल लगा दोनों ओर से तो यह जो बीच वाला हिस्सा का उठने लगा उपर ठीक है तो इसी करण देमाने करने निर्माणों का और यह तकराई तो यह नीचे यह बड़ी बारी प्लेट के नीचे यह प्लेट दवी और यह पीछे से उपर उठी जब कोई भी चीज जब तो यह बिल्गुल सीघinky यह जब कोई भी प्लेट नीचे जुकेघी तो यह ऊपर और यह पीछाई होगी फिर हम पर यह कम उतरा तो यह पर जाला हुँछाई और उतर में चले और कम उंचाई जरू उतर में इंजाए यह कम हुछाई तो ये उचाहि इस प्रिकार से बढ़ रही है ठीक है तो अब हम देखते हैं बारिस करवाते हैं हमारे इंडिया में ठीक है बारिस करवाते हैं इंडिया में